osho को 21 साल की उम्र में ही बुद्धत्व हो गया था। ये पारिवारिक लेवल पे आप लोगों को पता चल गया था या शुरू में एक रिजेक्शन रहा परिवार में? क्योंकि अगर मेरा छोटा भाई भी, मतलब अपने बेटे की तो मैं क्या बात करूं, अगर चलो मैं भी कल को ऐसे बुद्धत्व की बात करने लगूं तो मेरे पिताजी बोलेंगे बेटा <laughs> क्या मतलब ठीक है तू, क्या हो गया तेरे को, हाँ डॉक्टर के पास ले जाएंगे।
डॉक्टर के पास ले जाएंगे।
तो शुरू में तो हमेशा इस टाइप का क्लेम, एक रिजेक्शन और उसके बाद डिनायल और पचास तरीके की जंग तो पहले घर में ही रही होंगी। मेरा सवाल बेसिकली ये है कि पारिवारिक लेवल पे osho का रजनीश से भगवान osho बनने का जो सफ़र था वो कैसा था और उस पर क्या रिसेप्शन थी?
पहली चीज़ osho ने कभी क्लेम नहीं किया, है ना।
अच्छा, हम्म,
इक्कीस साल में उनको जो हुआ वो तो सीक्रेट था, वो तो बहुत बाद में जब वो लगभग चालीस साल के हो गए, बयालीस साल के हो गए, इक्कीस साल बाद जाके रिवील किया, और वो भी उन्होंने नहीं कहा।
ठीक है, हाँ,
मेरी जो कजिन सिस्टर थी, मायो क्रांति उनका नाम था, है ना, उन्होंने बताया, उनको विज़न में आया वैसा, उन्होंने बताया, तो osho ने सिर्फ स्वीकार कर दिया कि हाँ ठीक है ना।
हाँ, हाँ जी, हाँ, अच्छा, ठीक है
तो osho ने कभी क्लेम नहीं किया, है ना, क्यों।
जी, कभी हाँ,
और परिवार में जो उनकी स्थिति थी वो आरंभिक दौर में विद्रोही की थी, तो स्वभावतः हमारे दादाजी, पिताजी, दो बड़े चाचा थे, है ना, osho से बड़ी उम्र के, तो वो लोग कहेंगे लड़का तो बगावती है, लेकिन इसकी हर बात में तर्क है, वो ऐसी कोई चीज़ नहीं कर रहा जो गलत हो, वो जो भी कर रहा है उसके पक्ष में वो आर्गूमेंट दे रहा है।
हम्म, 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 हम्म,
तो आरंभ में तो लगता था कि हमारी बात नहीं मान रहा, अवज्ञा अवज्ञा कर रहा है, अपनी मन मर्जी से चलता है, लेकिन उसकी बात में दम है, तर्क है।
तर्क है, हम्म, हम्म, हम्म,
तो परिवार में तो उतना विरोध नहीं रहा क्योंकि सब लोग प्रेम करते हैं। मुश्किल वहाँ खड़ी होती जहाँ से स्कूलिंग शुरू होती है, क्योंकि शिक्षक को तो कोई प्रेम नहीं है,
हम्म, ना मतलब ही नहीं है, हम्म, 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 एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा, हम्म,
है ना। बाप तो आखिर बाप है, बेटा कैसा ही हो, बाप को तो वो बाप तो प्रेम करेगा भी, मेरा बेटा है, है ना, वो ऐसा है तो है, जैसा भी है।
हम्म,
माँ तो माँ है, उसके अंदर तो ममता और वात्सल्य रहेगा। वहाँ से एक शुरुआत होती है स्कूल के दिनों से कि टीचर तो कोई सहन नहीं करेंगे, और पर्टिकुलरली ऐसा बच्चा जो उनकी बात को कट काट भी दे, तर्क से भी काट दे।
हम्म, काट दे और तर्क से भी काट दे, बिल्कुल,
मान लो उस समय गांधी का युग चल रहा था और स्कूल में कहा जाता था सब गांधी टोपी पहनेंगे, ड्रेस उस समय सब लोग पहनते थे लगभग, और बच्चों के लिए कंपलसरी था।
हाँ, हाँ,
osho ने सवाल उठाया कि क्या टोपी पहनने से बुद्धि बढ़ती है?
हाँ, तो बहुत चिढ़ेंगे, हाँ, हाँ, हाँ,
क्योंकि हम तो स्कूल इसलिए आए हैं बुद्धि बढ़ाने, क्या इससे बुद्धि बढ़ेगी? क्योंकि हम तो देखते हैं कई लोग टोपी लगाएं, बुद्धि तो उनमें है नहीं, अकल नाम की चीज़ नहीं है, तो स्कूल में क्यों कंपलसरी है?
हाँ,
osho ने कहा मैं टोपी नहीं पहनूंगा।
इसके पीछे osho को सजाएं मिली, हाथ पर छड़ी मारी गई।
जी।
उनका ठीक है आप मार लो, टोपी नहीं पहनूंगा।
हम्म।
अगर आप सिद्ध कर दो कि शिक्षा प्रणाली से इसका कोई नाता है, इससे मुझे हेल्प मिलेगी, मैं जो पढ़ रहा हूँ वो समझ में आ जाएगा मुझे, तो मैं तैयार हूँ। शिक्षा प्रणाली में आप क्यों हमको मजबूर कर रहे हैं टोपी पहनने के लिए?
हम्म।
मैं नहीं पहनूंगा टोपी, मुझे नहीं पसंद, मेरी स्वतंत्रता है।
हम्म।
तो रोज़ सज़ा मिलती, कहा कि स्कूल के चार चक्कर लगा के आओ, स्कूल दौड़ के आओ। osho चार चक्कर लगा लें और फिर आके टीचर्स पूछे सर एक और लगा लें, बहुत मज़ा आ रहा है। वो अपना माथा ठोंक ले कि इसको सजा भी कैसे दो।
हम्म। सही बात।
उनसे कहा हाथ फैलाओ, छड़ी मारेंगे। उनने मार ली चार छड़ी, सजा पूरी हो गई। osho कह रहे हैं और मर्जी और मार लीजिए, लेकिन टोपी नहीं पहनूंगा।
हाँ हाँ।
और आप टोपी पहने हो और आप जिस प्रकार की हिंसा कर रहे हो एक निरीह बच्चे के संग, इससे पता चलता है कि टोपी से आपके पर रूपांतरण कुछ नहीं हुआ। You are a violent person, है ना।
बिल्कुल सही बात है। हम्म हम्म हम्म।
तुम एक छोटे बच्चे को मार रहे हो खिलाफ, है ना।
गांधीवाद के बिल्कुल खिलाफ है। हाँ।
तुम अहिंसा की बात बताते हो महात्मा गांधी की, तुम मेरे साथ हिंसा कर रहे हो।
हम्म।
उनकी बात भी नहीं काट सकते, करो क्या।
हम्म हम्म।
फाइनली COLLEGE से उनको निष्कासित ही कर दिया गया।
जबलपुर में।
जबलपुर में फर्स्ट ईयर में थे वो, दो तीन चार
जी। अच्छा, COLLEGE से ही निकाल दिया एज अ स्टूडेंट ही?
RUSTICATED, यस।
एज अ स्टूडेंट? अच्छा, मेरे को तो ये पता है प्रोफेसर थे वो।
नहीं, तब तब नहीं, वो तो बाद में हुए हैं, क्योंकि वो दर्शन शास्त्र का उन्होंने विषय लिया था बीए में, उसमें तर्कशास्त्र भी एक सब्जेक्ट होता है।
हाँ। आप बाद में बने, हाँ। जी। बिल्कुल।
तो तर्कशास्त्र के जो प्रोफेसर थे उनसे बहस पहले ही दिन से शुरू हो गई, बल्कि पहली ही लाइन से शुरू हो गई।
जी। हाँ।
<laughs> तो प्रोफेसर का तो काम है कोर्स पूरा कराना है, और अभी पहले चैप्टर के आगे नहीं बढ़ रहा है, पहला चैप्टर भी नहीं, पहला पैराग्राफ किताब में जो है वहीं पे बात अटकी है, वहीं पे मुद्दा छिड़ा हुआ है, वो बहस हो रही है, वो पूरी क्लास खूब एंजॉय करती क्योंकि वो प्रोफेसर को नीचा देखना पड़ रहा है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ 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 हाँ।
और ये लड़का अजीब है, कहाँ से इसको इतना तर्क आता है।
हाँ।
और उसका कहना भी मैं तो तर्कशास्त्र सीखने आया हूँ ना, तो यहाँ तर्क नहीं करूँगा तो कहाँ करूँगा।
हाँ, मैं तो तरूँगा। सही बात है, बाहर तो वैसे ही नहीं करने देते।
<laughs> हम तो फीस ही उसकी दे रहे हैं कि हम दर्शन और तर्क सीखने आए हैं, तो आप मेरी बात का जवाब दो, है ना।
हाँ। हाँ।
जवाब तो कुछ है नहीं। तो फाइनली उस प्रोफेसर ने प्रिंसिपल से जाकर शिकायत की कि मैं नौकरी छोड़ दूंगा, या तो आप इस लड़के को रेस्टिकेट करो या मैं नौकरी छोड़ दूंगा। तो प्रिंसिपल ने बुलाया। इस बीच छः महीना गुजर चुके थे और पूरे जबलपुर में जगह जगह खबर फैल चुकी थी कि लड़का बड़ा विचित्र है और इसकी बुद्धि इतनी तेज है कि इससे कोई जीत ही नहीं सकता।
वो दिन को रात और रात को दिन सिद्ध कर दे तो भी आपको मानना ही पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म।
यद्यपि वो करता नहीं है, वो दिन को ही दिन कहता है,
लेकिन उसकी तर्क का कोई मुकाबला नहीं है।
मुकाबला नहीं है।
ठीक।
ये बात फैल चुकी थी, है ना, COLLEGE के लेवल पर। प्रिंसिपल ने कहा कि हम आपको RUSTICATE करते हैं क्योंकि प्रोफेसर कह रहा है कि नहीं तो मैं रिज़ाइन कर दूंगा, मैं छोड़ दूंगा, हमें प्रोफेसर की ज़रूरत है, उसकी सेवाओं की ज़रूरत है, तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, हम तुम्हें निकालते हैं। osho ने कहा सर आप जो कह रहे हैं बिल्कुल ठीक है, मैं आपकी बात समझता हूँ कि प्रोफेसर की आपको ज़रूरत है, मेरी तो कोई ज़रूरत है नहीं, मेरे जैसे तो हज़ारों स्टूडेंट हैं, लेकिन आप जो बात कह रहे हैं ना, उन्होंने कुछ कहा था कि तुम तो हमारे लिए राह के कंकड़ समान हो।
हम्म।
और उनका कभी कभी ऐसा भी होता है कि आप हीरे को कंकड़ कह देते हैं, पता नहीं होता, इस बात को याद रखिएगा।
हम्म।
आप कह रहे हैं मैं किसी काम का नहीं हूँ, है ना, राह का कंकड़ किस काम का।
हम्म।
<clears throat> आधी बात आपकी ठीक है, प्रोफेसर आपके काम के हैं, लेकिन ये वाली बात सही नहीं है।
हम्म।
उनका जाओ जाओ, उन्होंने RUSTICATE कर दिया। नेचुरली osho को कहाँ एडमिशन मिलता, क्योंकि दुष्प्रचार तो पहले ही हो चुका था।
हम्म।
कोई भी COLLEGE तैयार नहीं हुआ, प्राइवेट COLLEGE भी तैयार नहीं हुआ एडमिशन देने के लिए। ये प्राइवेट भी COLLEGE था जहाँ से उन्होंने उनको निकाला गया था। एक प्राइवेट COLLEGE में इस शर्त पे एडमिशन मिला कि आप COLLEGE नहीं आओगे, हम आपको पूरी अटेंडेंस देंगे, आपको आना नहीं है, है ना, आप परीक्षा में आना बस।
क्या पेपर दे दो बस। हाँ। हमें भी मिल जाए ऐसे COLLEGE में एडमिशन।
<laughs>
हाँ। ठीक।
osho ने कहा ठीक है ना।
हम्म।
उस समय osho के पास खाली समय भी रहता था, वहाँ एक अखबार छपता है नव भारत, उसमें उन्होंने जॉब भी किया उप संपादक की तरह, और खूब आर्टिकल्स उसमें वो लिखते थे, कहानियाँ लिखते थे छोटी छोटी।
हम्म।
<clears throat> तो वो उन्होंने खूब क्रिएटिव उसका यूज़ किया समय का, खाली समय का। जबलपुर से बीए करने के बाद बिना COLLEGE अटेंड किए पूरी फुल अटेंडेंस उनको मिली।
हम्म।
<laughs> फिर वो सागर विश्वविद्यालय में एम ए, एम ए करने के लिए गए, पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए गए।
प्रोफेसर लगे, एमए करने गए। हाँ।
तो वहाँ के प्रोफेसर्स भी उनकी प्रतिभा को देख के बहुत हैरान थे, लेकिन वहाँ पे उनको अप्रिशिएट किया गया।
हम्म।
एक प्रोफेसर थे जो विश्व में जगह-जगह यूनिवर्सिटी में पढ़ा चुके थे, उनको समझ में आ गया कि समथिंग यूनिक, <laughs> ऐसा विद्यार्थी कभी देखा नहीं, है ना।
हम्म।
तो उनका फुल सपोर्ट osho को मिल गया।
हम्म।
वो अक्सर कहते थे हॉस्टल में नहीं रहो, मेरे घर में ही रहो।
हम्म।
वो अकेले ही रहते थे, शादीशुदा नहीं थे, है ना। वो osho को अपने बंगले में ही रखते थे और उनको ये भी पता था लड़का विचित्र है, वो पकड़ के ले जाते थे परीक्षा दिलाने के लिए, क्योंकि जाएगा कि नहीं जाएगा कुछ भरोसा नहीं, है ना।
हम्म। हम्म।
osho ने वहाँ से फिर प्रथम श्रेणी में प्रथम स्थान प्राप्त किया एमए में।
हम्म।
फिर कई उनके परिचितों ने, प्रोफेसर्स ने, हितैषियों ने कहा कि आप पीएचडी कर लें। osho ने कहा नहीं, पीएचडी में समय ख़राब नहीं करूँगा, उस, उसमें कुछ सारांश नहीं निकलता, वो बौद्धिक कवायद है, है ना, इंटेलेक्चुअल जिम्नास्टिक है ना, उससे कुछ मतलब नहीं है, अभी मैं नौकरी ज्वाइन करूँगा।
हाँ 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 you are spot on जी।
तो ये मैंने आपको बताया कि परिवार में तो प्रेम था, आदर था, और उनकी बातों के प्रति धीरे धीरे सजगता आ गई कि ये जो कह रहे हैं वही सच है, हम जो मान रहे थे वही झूठ है, तो हम अपना झूठ छोड़ें या नहीं छोड़ पा रहे तो कम से कम इतना स्वीकार करें कि भाई हमारी मजबूरी है, समाज में जीना है, हमको मुंह दिखाना है चार लोगों को, हम ऐसे ही रहेंगे कि तुम सही कह रहे हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इतना समझ में आ गया था। osho ने कभी क्लेम नहीं किया था कि मैं कोई अलग हूँ, असाधारण हूँ, एनलाइटेंड हूँ, कि बुद्धत्व प्राप्त हो गया, उन्होंने कभी किसी को नहीं बताया था।
किसी प्रवचन में भी ऐसा कभी नहीं बोला।
वो एक सामान्य साधारण व्यक्ति की तरह ही जीते थे, है ना, जैसे हम सब जीते वैसे वो जीते थे, सारी जिम्मेवारियां निभाते थे, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
और चमत्कार की बात कहूँ, चमत्कार इसलिए कि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है और हो सकता दोबारा कभी ना हो, कि मेरी माताजी ने, मेरे पिताजी ने, मेरे चाचा ने, मेरी चाची ने, सबने, भाई बहनों ने तो सबने sansyaas लिया ही, सब osho के शिष्य हुए।
हम्म।
ये एक बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल सही बात है।
कोई पिता अपने पुत्र के सामने तभी झुकेगा जब उसे कुछ बहुत ही अद्भुत नजर आ रहा है, नहीं तो पिता का अहंकार तो पिता का अहंकार होता है।
हम्म हम्म हम्म
जिस माँ ने उंगली पकड़ के चलाया, अब वो किसी की उंगली पकड़ के चलेगी इसकी, ये मानना बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होता है।
हम्म
तो कोई माँ अद्भुत ही होगी जो ये देख पा रही है कि यह बेटा मेरा बेटा नहीं है, ये तो कोई और ही है। ठीक है, शरीर का जन्म मैंने दिया है, लेकिन इसके भीतर जो चैतन्य की खिलावट हुई है, ये शरीर का हिस्सा थोड़ी है।
हम्म। गाइस, अगर ये सुन के आपको भी लगा वाओ मैं भी ऐसे सोचना चाहता हूँ, मैं सीखना चाहता हूँ ऐसे कैसे सोचते हैं, तो क्या करना है? सब्सक्राइब, सब्सक्राइब का बटन, सब्सक्राइब।